दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों मार्गदर्शन currentaffairs के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है वर्ष भर में प्रकाशित नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखकों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों का संकलन, जो आपके आगामी विभिन्न परीक्षाओं के currentaffairs खंड के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखकों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को। पहला है, एक पुस्तक है breaking the mould reimagining economic future. इस पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो याद रखिएगा, breaking the mould reimagining economic future ये पूर्व आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन और रोहित लांबा द्वारा लिखित पुस्तक है। इतिहास यानी आधुनिक भारत के इतिहास पर दृष्टिपात करती हुई एक महत्वपूर्ण पुस्तक सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन। अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम और उसमें सिंधिया की भूमिका पर आधारित ये पुस्तक राकेश पाठक द्वारा लिखी गई है। सिंधिया और अठारह सौ सत्तावन राकेश पाठक द्वारा लिखित पुस्तक है। एलन मस्क, एलन मस्क पुस्तक वाल्टर इसाकसान के द्वारा लिखी गई है। याद रखिएगा, एलन मस्क पर आधारित ये पुस्तक वाल्टर इसाकसान की रचना है। अगला एक महत्वपूर्ण पुस्तक है we also make policy. तो we also make policy ये सुभाष चंद्र गर्ग द्वारा लिखित पुस्तक है। और एक महत्वपूर्ण पुस्तक है you must know your constitution, यानी आपको अपने संविधान को जानना चाहिए, तो ये फाली एस नरीमन की पुस्तक है। याद रखिएगा, ये महत्वपूर्ण पुस्तक है कि you must know your constitution Fali S Nariman की पुस्तक है। और एक देखिए, एक आत्मकथा है निवलू कुचिदा सिम्हागल। निवलू कुदिचा सिम्हागल ये एक आत्मकथा यानी ऑटोबायोग्राफी है। इसरो के अध्यक्ष एस सोमनाथ, एस सोमनाथ द्वारा लिखित ये आत्मकथा है। इसका शीर्षक है निवलू कुदिचा सिम्हागल और इसका अर्थ है शेर जिसने चांदनी पी ली। अगला है दोस्तों the women in my life. तो इसका, इसकी लेखिका कौन है? पाप गायिका ब्रिटनी स्पीयर्स। तो आप जानते हैं ब्रिटनी स्पीयर्स विश्वविख्यात जो है पॉप सिंगर हैं। इनकी पुस्तक है the women in my life. एक महत्वपूर्ण पुस्तक है लेट्स मूव फॉरवर्ड। ये एक कॉमिक बुक है और इसको एनसीईआरटी ने यूनेस्को के साथ मिलकर विकसित किया है, लेट्स मूव फॉरवर्ड।
एक और पुस्तक है, देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, फायर ऑन द गंगा। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण पुस्तक है, आप देखिए इसको, fire on the Ganga life among the dead in Banaras, ये राधिका अयंगर द्वारा लिखित पुस्तक है। फायर ऑन द गंगा, आप जानते हैं कि जो वहाँ के घाट हैं, बनारस के घाट हैं, वो एक तरह से श्मशान घाट के लिए प्रसिद्ध हैं और इसी पर आधारित ये पुस्तक है, fire on the Ganga life among the dead in Banaras. एक पुस्तक है फायर बर्ड, तो ये पुस्तक पेरुमल मुरुगन के द्वारा लिखी गई है, याद रखिएगा, फायर बर्ड पेरुमल मुरुगन द्वारा लिखित पुस्तक है और मुरुगन को अपने इस उपन्यास के लिए साहित्य के प्रतिष्ठित जे सी बी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो फायर बर्ड पुस्तक पेरुमल मुरुगन के द्वारा लिखित है, जिसको जे सी बी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। एक महत्वपूर्ण पुस्तक है ट्रेटर्स गेट। ट्रेटर्स गेट ये जेफरी आर्चर द्वारा लिखित पुस्तक है। और एक देखिए Harry Potter and the Prisoner of Azkaban, तो ये जो है हैरी पॉटर श्रृंखला की पुस्तक है, जे के रोलिंग इसकी लेखिका हैं। अगला है गोइंग इनफाइनाइट, तो गोइंग इनफाइनाइट ये माइकल लुइस द्वारा लिखित पुस्तक है। रोमन स्टोरीज झुम्पा लाहिरी की पुस्तक है रोमन स्टोरीज। अगला है the last tale of the flower bride. देखिए the last tale of the flower bride ये रोशनी चोकसी द्वारा लिखित पुस्तक है। और एक महत्वपूर्ण पुस्तक रिक्वीम इन राग जानकी, तो आप जान लीजिए रिक्वीम इन राग जानकी ये नीलम सरन गौर जो कि प्रयागराज उत्तर प्रदेश की रहने वाली हैं, नीलम के इस उपन्यास को वर्ष 2023 के अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो रिक्वीम इन राग जानकी ये नीलम सरन गौर द्वारा लिखित पुस्तक है जो कि प्रयागराज उत्तर प्रदेश की रहने वाली हैं। 2023 के लिए अंग्रेजी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से इस पुस्तक को सम्मानित किया गया है। अगला जो है मल्लिकार्जुन खड़गे, करुणा, न्याय और समावेशी विकास के साथ राजनीतिक जुड़ाव जीवनी, ये कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे जो है उनकी जीवनी है और इसके लेखक जो है कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे हैं। अगेन एंड अगेन, तो ये पुस्तक का शीर्षक है, इसके लेखक जोनाथन एविसन है, याद रखिएगा। और common at uncommon, common at uncommon Sudha Murty द्वारा लिखित पुस्तक है। आप लोग सभी लोग सुधा मूर्ति के बारे में जानते होंगे। सुधा मूर्ति जो हैं इन्फोसिस के संस्थापक नारायण मूर्ति की पत्नी हैं और ये अपने हाजिर जवाबी और जीवन शैली तथा खुश खुश रहने के लिए जानी जाती हैं।
और इनकी साहित्य में रुचि है, कई पुस्तकें इनकी प्रकाशित हो चुकी हैं। कॉमन एट अनकॉमन ये सुधा मूर्ति की पुस्तक है। मैपिंग मैपिंग ऑफ द आर्काइव्स ये पुस्तक प्रोफेसर रमेश चंद्र गौड़ और विस्मय वसु द्वारा लिखी गई है और ये पुस्तक इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र और यूनेस्को के द्वारा प्रकाशित की गई है। एक और महत्वपूर्ण पुस्तक है, आप देखिए, courting India England, Mughal India and the origins of empire. ये नंदिनी दास की कृति है, courting India England, Mughal India and the origins of empire, Nandini Das. और भारतीय मूल की ब्रिटिश लेखिका नंदिनी दास को 31 अक्टूबर 2023 को इस पुस्तक के लिए ब्रिटिश एकेडमी बुक प्राइज 2023 से सम्मानित किया गया। तो ये महत्वपूर्ण तथ्य है दोस्तों, ये पुस्तक पूछा भी जा सकता है, आप इसको तैयार कर लीजिएगा। अगला है Zeba an accidental super hero. तो ये हुमा कुरैशी जो कि फिल्म अभिनेत्री हैं, उनके द्वारा लिखित पुस्तक है Zeba an accidental super hero. यादें यादें और यादें, तो ये पुष्पा भारती की रचना है और ये वरिष्ठ साहित्यकार पुष्पा भारती को इस संस्मरण के लिए वर्ष 2023 के व्यास पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। यादें यादें और यादें पुष्पा भारती की रचना है। अगला है दोस्तों वेस्टर्न लेन, तो याद रखिएगा चेतना मारू। वेस्टर्न लेन ये चेतना मारू का उपन्यास है और चेतना मारू का ये उपन्यास बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्ट लिस्ट किए गए छह उपन्यासों में शामिल था। एक और महत्वपूर्ण पुस्तक है through the broken glass an autobiography. Through the broken glass an autobiography, तो ये पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त टी एन शेषन की आत्मकथा है और इस आत्मकथा में 1990 से पंचानवे तक सी सी ई सी यानी चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रूप में उनके कार्यकाल को भी शामिल किया गया है। ये पुस्तक 2019 में शेषन की मृत्यु के चार वर्ष बाद प्रकाशित हुई है। अगला है how prime minister's decision. How prime minister's decision ये नीरजा चौधरी द्वारा लिखित पुस्तक है। और देखिए स्मोक एंड एसेज ये अमिताभ घोष की कृति है। The poverty of political economy Meghnad Desai द्वारा लिखित पुस्तक है। Poverty of philosophy, philosophy of poverty इस तरह की पुस्तकें लिखी गई हैं। और the poverty of political economy ये पुस्तक मेघनाथ देसाई द्वारा वर्तमान परिप्रेक्ष्य में लिखी गई है। Indian rising memoir of a scientist ये आर चिदम्बरम और सुरेश गंगोत्रा द्वारा लिखित पुस्तक है। और कृष्ण द सेवेंथ सेंस ये पुस्तक देवाशीष चटर्जी के द्वारा लिखी गई है।
एक और महत्वपूर्ण पुस्तक है the golden years, the many joys of living and good long life, Ruskin Bond की पुस्तक है। और all time favourites for children, ये पुस्तक रस्किन बॉन्ड की है, all time favourites for children. दोस्तों एक पुस्तक है हाथी में गर्भ यानी the elephant in the womb, ये कल्कि कोचलिन द्वारा लिखित पुस्तक है। कल्कि कोचलिन ये जो है अभिनेत्री भी रही हैं, फिल्म अभिनेत्री, निर्देशक भी रही हैं। अगला है लोक मांझे संगति, मराठी भाषा में है, ये शरद पवार की आत्मकथा है। लोक मांझे संगति मराठी भाषा में लिखी गई वरिष्ठ नेता शरद पवार की आत्मकथा है। विक्ट्री सिटी पुस्तक ये सलमान रश्दी की एक नई कृति है, विक्ट्री सिटी। और अटल बिहारी वाजपेयी पर लिखित पुस्तक Vajpayee the ascent of the Hindu right 1924 to 1977, ये अभिषेक चौधरी द्वारा लिखित पुस्तक है। और एक पुस्तक देखिए madam president, madam president the biography of Draupadi Murmu, ये संदीप साहू की कृति है, जो कि भारत की पहली जो आदिवासी समुदाय से आने वाली महिला राष्ट्रपति हैं, उन पर आधारित है, उनकी जीवनी है, संदीप साहू ने लिखा है। पुस्तक का नाम है madam president the biography of Draupadi Murmu. और आप देखिए द्रौपदी मुर्मू जो कि भारत की राष्ट्रपति हैं, महिला राष्ट्रपति, इन पर आधारित एक और पुस्तक है Draupadi Murmu from tribal hinterlands to Raisina hills, ये कस्तूरी रे द्वारा लिखित पुस्तक है। और आप जान लीजिए द्रौपदी मुर्मू आदिवासी समुदाय से आने वाली प्रथम भारतीय महिला हैं जिन्होंने राष्ट्रपति यानी देश के सर्वोच्च पद को धारित किया है और सम्मानित किया है। और किस तरह के संघर्षों से उन्होंने यहाँ तक का सफ़र पूरा किया है, कस्तूरी रे की इस पुस्तक में इसका वर्णन किया गया है। Ajay to Yogi Bisht, Ajay to Yogi Adityanath Shantanu Gupta की पुस्तक है। और आप जान लीजिए उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, इनका मूल नाम अजय बिष्ट है और इसमें उनके प्रारंभिक से लेकर वर्तमान तक के जीवन और उनसे जुड़े सभी क्रियाविधियों, कार्यकलापों और उनके संघर्षों का वर्णन है। अजय टू योगी आदित्यनाथ ये शांतनु गुप्ता द्वारा लिखित पुस्तक है। अगला है रिंग साइड, तो ये पुस्तक डॉक्टर विजय दर्डा के द्वारा लिखी गई है। और अंतर्राष्ट्रीय संबंधों पर आधारित एक पुस्तक है नेहरू तिब्बत और चीन। आप जान लीजिए कि नेहरू, प्रधानमंत्री नेहरू के समय तिब्बत और चीन का मुद्दा जो है बहुत ही संवेदनशील रहा है। अवतार सिंह भसीन द्वारा लिखित पुस्तक है नेहरू तिब्बत और चीन।
नीला चदयन, ये अखिल के अखिल के के द्वारा लिखित पुस्तक है। जेसीबी ऑपरेटर और जेसीबी ऑपरेटर और सुबह में अखबार बांटने वाले अखिल के अखिल के जो इनका पूरा नाम है और उनकी पुस्तक नीला चदयन के लिए केरल साहित्य अकादमी के प्रतिष्ठित वार्षिक साहित्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और आप जान लीजिए जेसीबी ऑपरेटर और ये सुबह में अखबार बांटते हैं, इनका नाम है अखिल के जो इनकी पुस्तक नीला चदयन, इसको केरल के प्रतिष्ठित जो है वार्षिक साहित्य पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है। अगली पुस्तक है और इस वीडियो का लास्ट की my life as a comrade, ये शोभना भारती और अदिति पाठक द्वारा लिखित पुस्तक है my life as a comrade. तो दोस्तों ये था आज का वीडियो मार्गदर्शन करंट अफेयर्स से के अंतर्गत। इस वीडियो में हमने आगामी परीक्षाओं के दृष्टिगत नवीनतम पुस्तकें और उनके लेखकों से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को कवर किया है, जो आपके आगामी परीक्षाओं जैसे RO ARO यानी समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी, यूपीपीसीएस प्रारंभिक परीक्षा, अन्य राज्य लोक सेवा आयोगों द्वारा आयोजित परीक्षाओं के साथ बैंक, एसएससी, रेलवे तथा दरोगा भर्ती और सिपाही भर्ती आदि परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। यहाँ से एक दो प्रश्न अवश्य ही पूछे जाएंगे, इसलिए इस टॉपिक को आप अच्छे से तैयार कर लीजिए। दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।